नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे Rg new apps YouTube channel में। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं कि अगर आपके पास कोई Pendrive है जिसके अंदर video है और वो video आप अपने laptop या कंप्यूटर में डालना चाहते हो तो कैसे डाल सकते हो। तो इसके लिए आपको सबसे पहले कंप्यूटर ओपन करना है और कंप्यूटर ओपन करने के बाद अब आपको सबसे पहले अपना Pendrive कनेक्ट करना है। Pendrive कनेक्ट करोगे वो आपको यहाँ पे दिखेगा, आपको उसको ओपन कर लेना है। जैसे आप ओपन करते हो उसके बाद यहाँ पर आपको वो वीडियो फाइंड करना है कि आपका वीडियो कहाँ पर है। तो आप वीडियो को ढूंढ लो यहाँ पे। तो चलिए यहाँ पर मैं वीडियो को ढूंढ लेता हूँ। तो जैसे कि आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, ये नीचे यहाँ पर वीडियो आपको दिख रहा होगा एक, ये देख सकते हो। इस वीडियो को मुझे मान लीजिए अपने laptop में डालना है। तो इसके लिए यहाँ पर मैं राइट क्लिक करूँगा। जैसे राइट क्लिक करता हूँ उसके बाद यहाँ पर कॉपी का ऑप्शन मेरे को दिखता है, यहाँ पर कॉपी कर लूँगा। बट यहाँ पर अगर आपको मल्टीपल वीडियो सिलेक्ट करना है, फॉर एग्जांपल यहाँ पर एक ये वीडियो भी मुझे सिलेक्ट करना है, ठीक है। तो इसके लिए हमें क्या करना है, कंट्रोल बटन को दबाना है और माउस से जाकर यहाँ पर लेफ्ट क्लिक करना है और आपका ये भी वीडियो सिलेक्ट हो जाएगा कुछ इस तरीके से। बट यहाँ पर मान लीजिए यहाँ पर मैं इस तरीके से सिलेक्ट करता हूँ, फॉर एग्जांपल यहाँ पर मैंने इस तरीके से सिलेक्ट किया तो यहाँ पर मान लीजिए 4 मेरा वीडियोज़ है और यहाँ पर इसके बीच में जो MP3 song है इनको अनसेलेक्ट करना है, ठीक है, बीच वालों को। तो कैसे करेंगे, तो आपको कंट्रोल बटन दबा के रखना है और यहाँ पर इन सभी के ऊपर इस तरीके से क्लिक करना है और ये अनसिलेक्ट हो जाएंगे जैसा कि आप देख सकते हो। और अभी यहाँ पे सिर्फ वीडियोस हमारी सिलेक्ट हो गई। और मान लीजिए यहाँ पर पूरे में बहुत सारी आपकी वीडियोज़ है और सभी को एक साथ सिलेक्ट करना है तो कंट्रोल आपको दबाना है और प्लस ए बटन दबा देना है और आपके सारे वीडियोज़ ऑटोमेटिक सारी की सारी सिलेक्ट हो जाएंगे। बट मुझे सिर्फ एक करना है तो यहाँ पर मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ। कॉपी करने के बाद यहाँ से अब मैं बैक आ जाता हूँ। बैक आने के बाद अब यहाँ पर मैं अपने laptop में आ जाता हूँ। जो मेरे laptop का जो डिस्क लगा हुआ है इसके अंदर, अब मैं इसको ओपन करता हूँ। जो हार्ड ड्राइव लगा होता है हमारे laptop के अंदर, इसके अंदर मुझे यहाँ पर पेस्ट करना है, ठीक है। तो अगर आप किसी फोल्डर के अंदर पेस्ट करना चाहो तो आप उस फोल्डर को ओपन कर लो और अगर आपको यहाँ पर बाहर ही करना है कहीं पर तो आप यहाँ पर बाहर भी कर सकते हो। तो यहाँ पर मैं जो स्पेस आपको दिखेगा यहाँ पर क्लिक करके आपको राइट क्लिक करना है, फिर आपको यहाँ पर पेस्ट पे लेफ्ट क्लिक कर देना है और आपका जो वीडियो है वो यहाँ पर आ जाएगा। जैसे कि अभी आप देख सकते हो यहाँ पर ये वीडियो हमारा आ चुका है कुछ इस तरीके से। तो इस तरीके से आप जो है कि laptop में जो है कि अपने Pendrive से video वगैरह डाल सकते हो। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में इतना ही। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना। और अगर आप मेरे से कोई सवाल पूछना चाहते हो तो मुझे आप इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हो। आप देखते हो मेरा जो इंस्टाग्राम यूज़र नेम ये है और प्रोफाइल मेरा ये है, इस पर आप आकर के मैसेज भेज सकते हो। और मैसेज भेजने से पहले प्लीज़ फॉलो ज़रूर कर लें।